हाय एवरीवन, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। तो अभी रिसेंटली मैं अपनी मम्मी से बात कर रहा था, तो मेरी मम्मी ने बोला कि अक्षत एक स्कीम आई हुई है एंड उसमें बहुत तगड़ा रिटर्न बनने की अपॉर्चुनिटी है। ये स्कीम टाटा की है। तो स्कीम कुछ ऐसी है कि अगर आप 10 लाख रुपए का एक लमसम लगा दो तो आपको हर महीने 20,000 रुपए मिलेंगे 3 सालों तक, और 3 सालों के एंड में 7.5 लाख रुपए प्रिंसिपल पेमेंट मिल जाएगा। तो मैं आपको लिख के बता देता हूँ जिससे कि अपन को नंबर्स क्लियर हो जाए और फिर इस स्कीम का एनालिसिस कर लेते हैं। तो नंबर्स कुछ ऐसे दिखेंगे कि आपने 10 लाख रुपए लगाए और आपको 20,000 रुपए 3 सालों तक मिले, यानी 36 महीनों तक। तो आपका टोटल कैश फ्लो रिटर्न कितना बन गया? वो बन गया 7.2 लाख और आपको 7.5 लाख रुपए का प्रिंसिपल रीपेमेंट भी मिल जाएगा। तो आपका टोटल रिटर्न कितना बन गया? 7.2 प्लस 7.5, 14.7 लाख। तो ये स्कीम तो बड़ी तगड़ी लगी कि आपने 10 लाख रुपए लगाए और आपको मिल गए 14.7 लाख रुपीस 3 सालों के एंड में। अब आप कैगर वैगर छोड़ दो, बाकी सारी कंप्यूटेशन छोड़ दो, आप मोटी मोटी मैथ भी करोगे तो आपका टोटल रिटर्न कितना बन के आता है? तो आपका टोटल रिटर्न बन के आता है 47% इन 3 इयर्स। तो आप 47 को 3 से डिवाइड कर दो तो आपका करीब करीब 16% का सिंपल रिटर्न निकल के आता है। इतना रिटर्न तो hdfc bank ने भी नहीं दिया। तो मैंने सोचा कि यार ये तो बड़ी अच्छी स्कीम लग रही है कि इसमें पैसा लगा दो, इतना बड़ा नाम है, इतना बड़ी ब्रांड है, तो लगा देना चाहिए डेफिनेटली। तो मैंने जाके थोड़ी बहुत रिसर्च करी और मुझे पता चला कि मेरी मम्मी एक म्यूचुअल फंड के बारे में बात कर रही थी, ये कोई एक तगड़ी स्कीम नहीं थी। और इस फंड का नाम था Tata India consumer fund direct growth. और उसमें आप देख सकते हो कि 20.81 3 ईयर एनुअलाइज रिटर्न निकल के आता है। तो इसलिए लोगों ने मान लिया कि अगर आप 10 लाख रुपए लगाओगे तो आपके साल के एंड में 20% के हिसाब से बन जाएंगे करीब करीब 12 लाख, क्योंकि 2 लाख रुपए का गेन हो गया 20% का। तो अगर आप 2 लाख को डिवाइड करो 12 से तो करीब करीब 16-17 हजार रुपए महीने का तो यहीं से आ जाता है। तो लोगों ने बना दी इस पे रील्स, लोगों ने बना दिए बहुत सारे यूट्यूब वीडियो, और कहीं कहीं जाके मैंने इतने लोगों से सुना तो इस म्यूचुअल फंड में अगर आप पैसा लगा दो तो आपका गारंटीड रिटर्न बन जाएगा 20,000 रुपए। अब एक्चुअली इसमें टाटा की गलती नहीं है, टाटा बहुत रिस्पेक्टेड ब्रांड है, मैं बहुत इज्जत करता हूँ, रतन टाटा जी मेरे वन ऑफ the idols हैं। बट प्रॉब्लम ये है कि फाइनेंस का वर्ल्ड बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, कई बार अफवाहें उड़ती हैं और वो अफवाहें आग पकड़ लेती हैं। तो आपका एज ए निवेशक ये फर्ज बनता है कि अगर आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो या किसी को उस स्कीम के बारे में बता रहे हो तो थोड़ी रिसर्च करके वो इंफॉर्मेशन थोड़ी आगे फॉरवर्ड करें। तो मैं आपको एक दो पॉइंट्स बताता हूं फटाफट इस स्कीम के बारे में। तो पहली चीज तो ये, ये जो 20.81 नंबर है ये है 3 ईयर का एनुअलाइज्ड रिटर्न। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि भाई ये 3 ईयर का आपका टोटल रिटर्न है, ये हर साल का 20% रिटर्न नहीं है, ये 3 साल के एंड का रिटर्न है। तो पहली चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज, अगर आपको म्यूचुअल फंड का रूल नंबर 1 पता है तो वो ये है कि म्यूचुअल फंड होता क्या है। मैंने इसमें कई सारे वीडियोस भी बनाए हैं, लेकिन मैं फटाफट रिकैप कर देता हूं। म्यूचुअल फंड होता है एक तरीके का ब्रीफ केस जिसमें आप विभिन्न प्रकार के या नाना प्रकार के स्टॉक्स डालते हो। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए इसमें आपने आईटीसी डाल दिया, इसमें आपने हिंदुस्तान यूनिलीवर डाल दिया, इसमें आपने hdfc bank डाल दिया। तो इस पूरे ब्रीफ केस को बोला जाता है म्यूचुअल फंड। अब इससे ज्यादा गौर करने वाली बात यह होती है कि जो म्यूचुअल फंड रिटर्न्स देते हैं वो रिटर्न्स देते कैसे हैं। उसका रिटर्न देने का सिद्धांत बहुत सिंपल सा है कि अगर ये सारे स्टॉक्स जो इस ब्रीफ केस में पड़े हुए हैं, अगर इनमें ग्रोथ आती है, इनके प्राइसेस ऊपर जाते हैं, तो रिजल्टेंटली इस ब्रीफ केस का प्राइस भी ऊपर जाएगा।
लेकिन जो अंडरलाइंग स्टॉक्स हैं, अंडरलाइंग स्टॉक्स का मतलब कि ये जो स्टॉक्स इस ब्रीफ केस में पड़े हुए हैं, अगर इनकी डी ग्रोथ हो जाती है या इनका प्राइस नीचे चला जाता है तो एज ए रिजल्ट इस पूरे ब्रीफ केस का प्राइस या रिटर्न भी नीचे चला जाएगा। ये बहुत ही सिंपल सी चीज है। लोग कई बार मेरे से पूछते रहते हैं कि अक्षत यार इस फलाना ढीमका म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दें। अब मुझे नहीं पता कि म्यूचुअल फंड मैनेजर पीछे से जाके कौन से स्टॉक्स उस ब्रीफ केस में डाल रहा है। इसको चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप सिंपल सा गूगल पे जाओ, आप टाइप आउट करो Tata India consumer fund direct growth या जिस भी म्यूचुअल फंड के बारे में आपने पढ़ा है, और जो स्टॉक्स उस ब्रीफ केस या उस म्यूचुअल फंड में ऐड करे गए हैं उनकी लिस्ट निकाल लो। तो यहाँ पे मैं आपको वो लिस्ट दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस ब्रीफ केस में कौन कौन से स्टॉक्स पड़े हुए हैं, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि इकतीस स्टॉक्स हैं। एक आईटीसी हो गया, एक टाइटन हो गया, एक जुबिलियंट फूड वर्क्स हो गया, एशियन पेंट्स हो गया और दुनिया भर के स्टॉक्स हो गए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये बेसिक फंडा समझ में आ गया होगा कि म्यूचुअल फंड्स के रिटर्न एक्चुअली आधारित होते कैसे हैं। अब दूसरा मुद्दा आता है कि मैंने आपको ये कहानी सुनाई कि अपनी मम्मी के बारे में कि उनको लगा कि ये बहुत तगड़ी स्कीम है, इतना बड़ा ब्रांड है, इतने तगड़े पैसे मिल रहे हैं। ये मैंने आपको स्टोरी इसलिए सुनाई जिससे कि आप भी एक रैशनल एनालिसिस कर पाओ कि अगर आपके सामने एक किसी भी तरीके का ऑफर आता है कि अगर आप स्कीम में 10 लाख रुपए डाल दो तो आपको 20,000 रुपए मंथली मिलेंगे, या आप सालाना ढीमका स्कीम में 5 लाख रुपए डाल दो आपको 50,000 रुपए महीना मिलेंगे, तो इसका कंप्यूटेशन आप खुद कैसे बैठा सकते हो, क्योंकि हम में से कईयों को फाइनेंस की नॉलेज नहीं होगी। तो जब भी हमारे पास ऐसी ल्यूक्रेटिव या रोचक स्कीम्स आती हैं तो हम बहुत ज्यादा एंटाइस या लुभावित हो जाते हैं। तो इसलिए इस चीज की समझ पैदा करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या इस तरीके के रिटर्न्स पॉसिबल हैं म्यूचुअल फंड्स में या नहीं। तो मैं आपको थोड़ा सा उसका कॉन्टेक्स्ट बता देता हूं और मैं आपको यह भी बता देता हूं कि अगर आप 10 लाख रुपए म्यूचुअल फंड में डालने वाले हो तो रियलिस्टिकली आप महीने का कितना पैसा कमा सकते हो। ये सेक्शन बहुत ध्यान से देखना, और अगर ये सेक्शन पसंद आए तो कृपया लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा, because इस तरीके की फाइनेंस नॉलेज होना लोगों के पास बहुत अनिवार्य है। हम लोग कई बार बेवकूफ बन जाते हैं बहुत लुभावनी स्कीम्स के थ्रू। तो मैं आपको बहुत आसान भाषा में समझाता हूं कि आप इस कॉन्सेप्ट को कैसे समझ सकते हो। तो पहला मुद्दा तो ये कि आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए कि म्यूचुअल फंड्स रिटर्न कितना देते हैं जनरली स्पीकिंग। तो यहाँ पे मैं आपके साथ एक आर्टिकल शेयर कर रहा हूं, ये इकोनॉमिक टाइम्स में आया था, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि रिसर्च हुई थी एंड उसमें यह बात प्रूव हुई कि majority of active mutual fund वो पैसिव म्यूचुअल फंड्स को या इंडेक्स फंड को बीट नहीं कर पाते। अब आप बोलोगे कि यार ये एक्टिव फंड क्या होता है, पैसिव फंड क्या होता है, इसके लिए आप दूसरे वीडियो देख सकते हो या बेसिक गूगलिंग कर सकते हो what is active mutual fund या what is passive mutual fund. हम वहां पे टाइम नहीं लगाते क्योंकि मैं आपको ये होमवर्क दे रहा हूं छोटा सा, आप जरूर करिएगा। मैंने पहले भी म्यूचुअल फंड के वीडियोस बनाए हैं जहां पे ये डिफरेंस भी बताया है। आप मुझे कमेंट में बताना कि एक्टिव और पैसिव म्यूचुअल फंड में अंतर क्या होता है। अब मैं दूसरा पॉइंट समझाता हूं कि कई बार पैसिव म्यूचुअल फंड को बेंचमार्क भी बोला जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल nifty 50 हो गया या सेंसेक्स हो गया। फॉर एग्जाम्पल nifty 50 भारत की 50 सबसे बड़ी कंपनियों का कलेक्शन है, तो उस ब्रीफ केस को क्या बोलते हैं, nifty 50 का ब्रीफ केस। तो वो हो गया एक तरीके का पैसिव म्यूचुअल फंड या फिर एक बेंचमार्क। अब हमने क्या पढ़ा था, हमने ये पढ़ा था कि जो majority of active mutual funds होते हैं वो बेंचमार्क को बीट नहीं कर पाते। ये पॉइंट रिसर्च में प्रूव हुआ है। तो टिपिकली स्पीकिंग जब आप म्यूचुअल फंड में पैसा डाल रहे होते हो तो आप मैक्सिमम रिटर्न कितना अज्यूम कर सकते हो? आप इंडेक्स रिटर्न अज्यूम करके चलो। इंडेक्स रिटर्न कितना होता है? आप फिर से गूगल मारोगे, आपको नंबर मिल जाएगा कि भाई देखो पिछले 20 सालों में जो इंडेक्स फंड है जैसे nifty 50, उसने करीब करीब 12% के अराउंड कैगर यानी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट दिया है। तो एक एग्जांपल से बताता हूं कि अगर आपने एक लमसम पेमेंट कर दी 1 लाख रुपए की आज और वो ग्रो करा 12% के कैगर से 20 सालों तक, तो आपका टोटल रिटर्न कितना बन जाता है? तो वो 1 लाख कन्वर्ट हो जाएंगे 9,64,000 रुपए में। ये मतलब होता है 12% कैगर का। अब नेचुरल सवाल आता है कि आपने तो स्टार्ट करा था कि 10 लाख रुपए से आप 20,000 रुपए महीना कमा सकते हो, तो उसका भी एनालिसिस कर लेते हैं कि क्या वो वाकई में संभव है या नहीं। तो उसके लिए हमारा बेंचमार्क रिटर्न क्या हो गया? nifty 50। तो यहाँ पे हम जाते हैं और यहाँ पे हम 10 लाख रुपए का अमाउंट भर देते हैं और हम देख रहे थे 3 ईयर का टाइम फ्रेम कि 10 लाख रुपए मैं आज लगाऊं और मुझे 20,000 रुपए महीना मिलता रहे और उन 3 सालों के एंड में कुछ प्रिंसिपल रीपेमेंट भी मिल जाए। और एक्सपेक्टेड रिटर्न हमने 12% क्यों डाला? क्योंकि majority of mutual funds index को बीट नहीं कर पाते। तो अगर हम ये सारी मैथ बिठाएं तो हमारे पास टोटल रिटर्न कितना निकल के आता है, वो होंगे करीब करीब 14 लाख रुपए। तो अब हम थोड़ी सी बैक टेस्टिंग कर लेते हैं कि अगर किसी म्यूचुअल फंड को आपको 20,000 रुपए महीना देना हो तो आप समझ सकते हो कि वो आपको रिटर्न इन पैसों से ही तो देगा। ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि आपने म्यूचुअल फंड को 10 लाख रुपए दिए, उसने 12 लाख तक ही ग्रो कर पाया और वो आपको लौटा रहा है 18 लाख, ऐसे तो डूब जाएगा म्यूचुअल फंड। तो हम एक छोटी सी एनालिसिस कर लेते हैं कि किसी म्यूचुअल फंड के लिए बारह पंद्रह हजार रुपए का मंथली रिटर्न देना 10 लाख रुपए की राशि पे किस हद तक पॉसिबल है। तो चलिए मैं एक ऑनलाइन कैलकुलेटर निकाल लेता हूं और अपन अज्यूम करके चलते हैं कि 15,000 रुपए का हमें मंथली रिटर्न मिल रहा है 3 सालों तक। तो 36 हो गए 3 साल क्योंकि मंथली रिटर्न मिल रहा है और 15,000 रुपए हमने भर दिए, तो हमारा टोटल रिटर्न कितना आ गया 5.4 लाख। और जो हमने इनिशियल 10 लाख रुपए लगाए थे वो भी तो हमें वापस मिलेंगे, ऐसा थोड़ी कि उसमें से कुछ भी ना मिले। तो टोटल रिटर्न अगर अपन मान लें कि अपन को 100% प्रिंसिपल रीपेमेंट मिल रहा है और 5.4 lakh rupee as interest form of payment मिल रहा है, तो हमारा टोटल रिटर्न कितना बन गया 15.4 लाख। तो आप मुझे बताओ कि एक्टिव फंड्स के लिए आपको 15,000 रुपए महीने भी दे पाना, जिसमें वो आपको पूरा प्रिंसिपल अमाउंट वापस कर रहे हैं, क्या वो पॉसिबल है? तो शॉर्ट आंसर निकल के आता है कि नहीं, ऐसा बहुत मुश्किल है करना। तो फिर आपका नेचुरल सवाल आएगा कि यार अच्छा 15,000 नहीं दे सकते तो कितने दे सकते हैं? अगर मैं 10 लाख रुपए लगा दूं तो 8,000, 10,000, 12,000 कितना दे सकता है म्यूचुअल फंड मुझे रियलिस्टिकली? तो चलिए फिर से थोड़ा सा ट्रायल एंड एरर कर लेते हैं और 12,000 के अमाउंट से एक बार कैलकुलेशन करते हैं। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, यहाँ पे मैं 12,000 लिखता हूँ, मल्टीप्लाई बाय 36 क्योंकि हम 3 ईयर का टाइम फ्रेम देख रहे हैं। तो यहाँ पे बन गया 4.3 लाख रुपए का रिटर्न ओवर अ पीरियड ऑफ 3 साल और 10 लाख रुपए का हमें प्रिंसिपल रीपेमेंट मिल जाएगा अगर 100% प्रिंसिपल रीपेमेंट मिल रहा है तो। तो अगर आप दोनों नंबरों को ऐड कर दो तो कितना मिल रहा है 14.3 लाख। तो अगर आपने म्यूचुअल फंड को 10 लाख रुपए दिए थे तो क्या उसके पास क्षमता है कि वो 14.3 लाख रुपए रिटर्न कर पाए? तो चलिए वापस बढ़ते हैं उसी कैलकुलेशन की तरफ जो मैंने आपको शुरुआत में दिखाई थी। तो इस सिनेरियो में भी जवाब आता है नहीं। एक डिसेंट सा अगर आप म्यूचुअल फंड पकड़ रहे हो और उसने अगर कोई ऐसी स्कीम चला दी है कि भाई 10 लाख रुपए मुझे दो, मैं आपको महीने के बारह हजार रुपए दूंगा, तो वो भी कर पाना बहुत मुश्किल है प्रिंसिपल लौटाते हुए। यस, अगर बारह हजार से कम का अमाउंट है, अगर म्यूचुअल फंड प्रॉमिस कर रहा है तो हो सकता है कि वो दे पाए, लेकिन बारह हजार से ऊपर का अमाउंट हमारी कैलकुलेशन और टाइमलाइन के हिसाब से सही नहीं बैठता। अब मुझे पता है कि कमेंट में बहुत सारे लोग बोलेंगे कि अक्षत बहुत सारे म्यूचुअल फंड्स हैं, वो तो अस्सी अस्सी परसेंट रिटर्न देते हैं, साठ साठ परसेंट रिटर्न देते हैं, आपने तो यहाँ पे बारह पंद्रह परसेंट ही माना है। अगर हम इन तरीकों की स्कीमों में पैसा लगा दें तो क्या बुरा है? ठीक है, बिल्कुल ठीक बात बोली आपने। और मैं आपको एक छोटा सा ग्राफिक भी दिखा देता हूं जो भारत के टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड्स हैं उनके रिटर्न के बारे में, और फिर मैं चर्चा को थोड़ा आगे बढ़ाता हूं। तो आप यहाँ पे क्या देखोगे कि जैसे क्वांट स्मॉल कैप फंड है डायरेक्ट प्लान, इसका वाई टी डी रिटर्न 86.36 है, बेंचमार्क का रिटर्न 55.87 है। ऐसे ये बाकी के स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड्स वगैरह वगैरह हैं, इनके भी रिटर्न ऐसे साठ सत्तर अस्सी परसेंट है, जब बेंचमार्क का रिटर्न थर्टी एट फोर्टी परसेंट है। तो नेचुरल सवाल आता है कि यार इस तरीके की स्कीमों में पैसा लगा देना चाहिए। अब यहाँ पे कोई आसान आंसर नहीं है, यहाँ पे मैं हाँ या ना नहीं बोल सकता। यहाँ पे मैं आपको ये बता सकता हूँ कि एक रिस्क रिवॉर्ड का कॉन्सेप्ट होता है। यहाँ पे जो मैंने आपको इक्वेशन दिखाई अभी, आप तो देख के एंटाइस हो जाओगे कि यार नब्बे परसेंट रिटर्न मिल रहे हैं, सौ परसेंट रिटर्न मिल रहे हैं, सत्तर परसेंट रिटर्न मिल रहे हैं, इतने तो कभी मिल ही नहीं सकते। हाँ मिल रहे हैं, लेकिन इसके लिए आप हायर यूनिट ऑफ रिस्क ले रहे हो। आप इसको एक दूसरे एग्जांपल से समझो कि अगर आप आगरा से लेके दिल्ली तक गाड़ी चलाते हो, अगर आप साठ की स्पीड पे चलाओगे तो हो सकता है आप चार घंटे में पहुंचो, लेकिन अगर आप एक सौ बीस की स्पीड पे चलाओगे तो हो सकता है आप दो घंटे में पहुंच जाओ। अब आप बोलोगे कि यार मैं तो एक सौ बीस की स्पीड पे ही चलाऊंगा। हाँ आप चलाओ एक सौ बीस पे, अगर आपके अंदर वो एपेटाइट है चलाने की। कई बार होता ही है कि लोग बहुत तेज गाड़ी चलाते हैं, एक्सीडेंट हो जाता है। सिमिलरली अगर आप small cap mid cap mutual funds में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, आप गाड़ी तो बहुत तेज चला रहे हो, आप उसके साथ साथ हायर रिस्क भी ले रहे हो गाड़ी तेज चलाने की। अब फाइनेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको एक छोटी सी रिस्क भी बता देता हूं। फॉर एग्जाम्पल ये एक निफ्टी स्मॉल कैप जो इंडिया के top hundred small cap stocks हैं उसके कलेक्शन जो एक बेंचमार्क बन जाता है, उसके रिटर्न के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। अब आप यहाँ पे एक चीज नोटिस करना कि अगर आपने स्मॉल कैप में पैसा लगाया होता दो हज़ार अठारह में, जनवरी दो हज़ार अठारह में, तो उसका रिटर्न अभी आपको कितना मिलता? उसका रिटर्न आपको करीब करीब अभी जीरो परसेंट मिलता, क्योंकि चार ईयर में निफ्टी स्मॉल कैप इंडेक्स ने बहुत ज्यादा रिटर्न नहीं दिखा है। तो आप हो जाते परेशान, आप तो सोचते कि यार मैं तो अस्सी परसेंट के हिसाब से दौड़ लगा रहा था, लेकिन यहाँ पे तो मेरी गाड़ी का ब्रेकडाउन ही हो गया और दिल्ली तेज पहुंचना तो दूर, मुझे तो बस में बैठ के जाना पड़ गया, बारह घंटे लग गए। तो ऐसी कुछ कहानी यहाँ पे स्मॉल कैप के साथ चल रही है। तो चलिए मैं आपको वीडियो की समरी बता देता हूँ। तो हमने जवाब खोजने की कोशिश करी कि क्या आप बीस हजार रुपए का मंथली रिटर्न दस हजार रुपए का लमसम करके कमा सकते हो। तो इसमें पहला पॉइंट ये निकल के आता है कि अगर आप लार्ज कैप फंड्स में इन्वेस्ट कर रहे हो तो बहुत अनलाइकली सिनेरियो है कि आप बीस हजार रुपए की इनकम जनरेट कर पाओगे दस लाख रुपए इन्वेस्ट करके, क्योंकि large cap equity based mutual funds index को बीट नहीं कर पाते। अगर इंडेक्स अपने आप में क्षमता ये नहीं रखता कि वो आपको बीस हजार रुपए महीना दे दे दस लाख की राशि पे, तो इस तरीके के रिटर्न्स जनरेट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आप हायर रिस्क लेने को तैयार हो कि भाई हम तो स्मॉल कैप में खेलेंगे, मिड कैप में खेलेंगे, तो क्या आप 20,000 रुपये बना सकते हो 10 लाख रुपए का निवेश करके? तो जवाब निकल के आता है हाँ, आप बना सकते हो, लेकिन ये ज़रूर समझना कि आप बहुत ज़्यादा रिस्क ले रहे हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड मैं आपसे जल्दी अगले वीडियो में मिलता हूँ।